ब्रह्मन करना है तो देश में भर्मन करिए, अपने देश में गुमिए, अपने देश के परियर्टन को बढ़ावा दीजिए, छेठा प्राकुरती खेती के प्रती किसानों को जादा से जादा जागुरुक करते रहिए, मेरा सात्वा अग्र है, मिलेट्स को, स्री अन्न को, हमार यहां जो बाजरा और जवार खाते हैं न, स्री अन्न को अपने जीवन में शामिल करिए, इसका खूब प्रचार पसार करिए, मेरा आठ्वा अग्र है, फिट्नेस, योग हो, स्पोर्स हो, उसे भी अपने जीवन का अभिन्न हिस्सा बनाईए, मेरा नववा अग्र है, और यह मैं मानता हूँ, कि हमारी नई पीडी को ध्यान बर रखते हुए, आप सब से मेरा जादा अग्र है, किसी भी तरह की ड्रग्स और नसे की लट से बिल्कुल दूर रहिए, अपनी युवा बच्चों को बचाईए, इन्हें अपने जीवन से दूर रखिए, साथियों, मुझे विश्वास हैं, आप सब अपने हर दाइत्व को पूरी निष्टा और सामर्थ से पूरा कर सकते हैं और करते रहेंगे, अमरेली में बनने जा रहा, कैंसर हॉस्पिटल भी सर्व समाच के कल्यान का उधारण बनेगा, मैं लिववा पाटिदार समाच और स्री खोडल धाम ट्रस्ट को उनके भविश्च के आयोजन के लिए बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूँ, मा खोडल की कृपा से, आप इसी तरह समाच सेवा में जुटे रहें, एक बार फिर आप सभी को मेरी बहुत बहुत सुपकामनाई, लेकिन जाते जाते एक और बात कह दूँ, बुरा मत मानना, आजकल हमारे यहाँ भी इश्वर कुपा से लक्ष्मी जी का वास हुआ है, और मुझे खुशी है कि लक्ष्मी जी ने आपके हाँ जगा पाई है, लेकिन क्या विदेश में शादी करना उचीत है क्या, क्या हमारे देश में शादी नहीं हो सकती है क्या, भारत का कितना धन भाहर चला जाता है आप भी एक मातराण बनाएगे ये विदेशों में जाकर के अब ये शादी की बिमारी आ रही है न वो हमारे समायत में नहीं आने चाहिए अरे मां खुडल के चरणों में शादी क्यों नहीं हो और इसले मैं तो कहता हूँ वेडी इंडि में करो मेडी इंडिया वैसे मेडी इंडिया खर आप सब परिवार जना है तो बाते करने का मन कर जाता है लंबी बात नहीं करता हूँ आप सब को बहुत बहुत शूपामनाए धन्यवाद